हर्दोई के कोटवाली देहात इलाके के कोड़ा घाओं में एक तेज रफ्तार टेंकर ने पांच लोगों को रोन दिया जिहां हाथसे में दो लोगों की मोत हो गई जबकि तीन लोग घायल हो गए है जिनका जिला हस्पताल में लाज करवाया जा रहा है हाथसे के बाद टेंकर चालक भाग निकला पुलिस ने शमो को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए कारवाई शुरू कर दी है कोटवाली देहात इलाके के शाहा जानपूर मार्ट बर कोड़ा गाओं के पास श्यामू पान की दुकान चलाता है यहीं परवैद रूप से टेंपो स्टेंड भी चलाता है बताया जाता है कि इसी पान की दुकान के पास कई लोग खड़े थे और एक टेंपो भी खड़ा था इसी बीच शाहा जानपूर की तरफ से एक डीजल टेंकर तेज रफतार से आ रहा था जिसने टेंपो को बचाने के चलते सरक किनारे खड़े लोगों को रोन दिया हाथसे के बाद अन्य अन्तित होका टेंकर सरक किनारे खाई में चला गया टेंकर के नीचे दब कर कोड़ा गाउं के श्रवन कुमार 30 वा सौरब 22 में की दब कर मोथ हो गए जब किसी गाउं के राजेश्वर सिंग 45, रामु सिंग 40, वविक्रम 20 घायल हो गए जानकारी मिलते पुलिस मोके पर पोंची और ग्रेन के सहारे टेंकर को खाई से बाहर निकाला गया हाथसे के बाद टेंकर चालक भाग निकलने में सफल रहा कनदा से आ और कनदा में सहाबाद की ओर से ट्रक आ रहा था इसमें टेंपू note के चक्कर में सर्खोके में जाके पान की दुकान में टककर मार दियूए और पान के दुकान के पास पांच लोग खड़े थे तुा उसमें दो लोगों कि मोके पर ही मोत हो गई और और तीन लोग अंभी रुप से भी घायल है जो अभी जानकारी प्राप्त हुई है उसके अनुसार ग्राम कोड़ा के पास शाह जहांपुर महार्णिक से एक डीजल का टैंकर आ रहा था और वहां कोने पे किसी टेंपो को मचाने के चक्कर में वह पलट गया और उसके नीचे विक्तियों की दमके मृत्यू हो गया है और फ्रक को कबजे में पुलिस में ले लिया है रॉआप वाग जिसके थालाज की जारी है शव को कबजे मे लेकर के पुंश्मार्ट टीन के भीज़ धिया गया है उनके परिजनों से थहीर प्राप्त करके पैस्पितले हिने इसमें चार लोग हैल हैं, तो विक्तिक बच्टी दो है। शेर और सब्सक्राइब करें। घंडे वाद।